Hello everyone, welcome back to Poonam's kitchen. Delhi जैसा मटर कुलचा घर में आसानी से कैसे बना सकते हैं, इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। कुलचा का डो हम बिना मेहनत के एकदम आसान तरीके से बनाएँगे, जिसे कुलचे एकदम सॉफ्ट और फूले फूले बन करके तैयार होंगे। तो जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले बाउल में एक कप गर्म पानी डालेंगे, दो टीस्पून चीनी डालेंगे, अच्छे से चला के चीनी को मेल्ट करेंगे। आज हम कुलचा का डो एकदम आसान तरीके से और बिना मेहनत के लगा के रेडी करेंगे। चीनी मेल्ट हो गई है। चीनी को मेल्ट किया तब तक पानी थोड़ा सा ठंडा हो गया है। इस तरह से हम उंगली डालेंगे तो ज्यादा गर्म पानी नहीं लगना चाहिए, एकदम हल्का गर्म पानी होना चाहिए। इसमें हम दो टीस्पून एक्टिव ड्राई ईस्ट डालेंगे, अच्छे से चला के मिक्स करेंगे। ढक्कन लगा के 8 से 10 मिनट के लिए रेस्ट देंगे ताकि ईस्ट अच्छे से फूल जाएगी। आज हम मिक्सर जार में डो बना के रेडी करेंगे। तो एक कप गेहूँ का आटा लिया है, इसे मिक्सर जार में डाल देंगे और एक कप मैदा डालेंगे। आप सिर्फ गेहूँ के आटे से या सिर्फ मैदा से भी बना सकते हैं। दो टेबलस्पून मिल्क पाउडर डालेंगे। मिल्क पाउडर डालने से कुलचा एकदम सॉफ्ट बनेगा। एक टीस्पून नमक डालेंगे। ईस्ट अच्छे से एक्टिव हो गई है। सात से आठ मिनट में ये अच्छे से एक्टिव हो जाती है। इसे मिक्सर जार में डाल देंगे। पल्स बटन दबा के आटे को मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं आटा अच्छे से मिक्स हो गया है। दो टेबलस्पून बटर डालेंगे। पल्स बटन दबा के वापस इसे थोड़ा मिक्स करेंगे। मिक्सी को कंटिन्यू चालू नहीं रखना है, इस तरह से पल्स बटन दबा के ही इसे मिक्स करना है। बाउल में तेल लगा लेंगे। अच्छे से बाउल को तेल से ग्रीस कर देना है। हाथ में थोड़ा तेल लगा लेंगे और डो को अंदर से निकाल लेंगे। आपको इस तरह से मिक्सर जार में नहीं करना है तो आप बाउल में भी डो हाथ से गूंद के बना सकते हैं, लेकिन उसमें आपको ज़्यादा थोड़ी मेहनत लग जाएगी, बहुत ज़्यादा इसे मसलना पड़ता है। चम्मच से मैंने मिक्सर में से पूरा डो निकाल दिया है। इस तरह से इसका एक राउंड बॉल बना लेंगे। ऊपर थोड़ा तेल लगाएँगे। बाउल के ऊपर क्लीन फिल्म लगा देंगे तो अंदर हवा नहीं जाएगी और डो अच्छे से फूल जाएगा। आपके पास इस तरह की क्लीन फिल्म नहीं है तो आप कोई एयर टाइट डब्बे में रख के भी इसे बंद करके रख सकते हैं, या फिर आप इसे कुकर में भी रख सकते हैं।
डो को फर्मेंट करने के लिए किसी गर्म जगह पे डेढ़ से दो घंटे के लिए रखेंगे। मैं इसे माइक्रोवेव में रख रही हूँ। आप किचन के कैबिनेट में भी रख सकते हैं। अभी आप कहेंगे कि ये मिक्सर जार तो खराब हो गया, ये आटा निकलेगा कैसे? तो अभी हम इसे कुछ ही सेकंड में साफ़ कर देंगे। इसमें थोड़ा पानी डाल देंगे। जार का ढक्कन बंद कर देंगे और इसे कुछ सेकंड चलाएँगे। आप देख सकते हैं सारा आटा निकल गया है। इस तरह से दो बार पानी डाल के इसमें घुमाएँगे तो जार अच्छे से साफ़ हो जाएगा। यहाँ पे मैंने एक कप पीला मटर लिया है। इसे दो से तीन बार अच्छे से पानी से धो के एक चौथाई टीस्पून कुकिंग सोडा डाल के पानी में ओवरनाइट भिगो के रखा था। मटर एकदम अच्छे से भीग गए हैं। ये भिगोया हुआ पानी निकाल देंगे और एक बार इसे साफ़ पानी से धोएँगे ताकि हमने कुकिंग सोडा डाला है, वो निकल जाएगा। इसे कुकर में डाल देंगे। इसमें पानी डाल देंगे। मटर डूब जाए और एक इंच ऊपर आए उतना पानी डालना है। कुकर को मैंने गैस पे चढ़ा दिया है। इसमें एक उबाल आए तब तक हम इसे खुला ही कुक करेंगे। इसमें एक उबाल आ गया है और आप देख सकते हैं कि इसमें झाग बनने लगी है तो इसे हम निकाल देंगे। एक टीस्पून नमक डालेंगे, एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून तेल डालेंगे, मिक्स कर देंगे। तेल डालने से कुकर पे से पानी बाहर नहीं आएगा। कुकर का ढक्कन बंद करके मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच सीटी तक कुक करेंगे या फिर मटर एकदम अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा तब तक इसे कुक करना है। अभी हम खट्टा और तीखा पानी बनाएँगे। एक मुट्ठी हरा धनिया मिक्सर जार में डालेंगे, ये आधा कप जितना है। और एक मुट्ठी पुदीने के पत्ते डालेंगे, ये भी आधा कप जितना है। आधी टीस्पून हींग, दो तिक्की वाली हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा इसे चॉप करके डाल देंगे। आठ से नौ लहसुन की कली डालेंगे, लहसुन नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। एक नींबू की साइज़ का इमली का बॉल लिया है, ये 25 ग्राम जितना है, ये डालेंगे। इमली को आप भिगो के भी डाल सकते हैं। आधी टीस्पून नमक डालेंगे, आधी टीस्पून भुना जीरा पाउडर, आधा कप पानी डालेंगे और इसे एकदम स्मूथ ग्राइंड करेंगे। एक बाउल में छन्नी रख के चटनी को हम छान लेंगे। अगर आप इमली का पानी डाल रहे हैं तो इसे छानने की ज़रूरत नहीं है। आधा कप पानी मिक्सर जार में डाल के ले लिया है, ये भी डाल देंगे। इस तरह से छान लेंगे तो इमली का रेशा निकल जाएगा। खट्टा और तीखा पानी रेडी है। डव अच्छे से फूल गया है। डेढ़ घंटे में अगर इस तरह से डव अच्छे से नहीं फूलता है तो आप इसे और आधा घंटा रख सकते हैं। लेकिन इस तरह से पूरा फूल जाएगा, तभी हमें इसके ऊपर से ढक्कन हटाना है। इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा मैदा डालेंगे और इस तरह से बाउल में से डो को निकालेंगे। हाथ में थोड़ा सा तेल लगा के इसे मसल लेंगे तो ये चिपकेगा नहीं।
अभी हम इसका बॉल बना लेंगे। इस तरह से राउंड करके थोड़ी सी बड़ी साइज़ का बॉल बनाएँगे। इस तरह से सभी बॉल बना के रेडी करेंगे। हाथ में तेल लगा के बॉल बनाएँगे तो आटा हाथ में चिपकेगा नहीं। इसमें से मैंने आठ लोई बना के रेडी की है। इसके ऊपर कोई कपड़ा या नैपकिन ढक देंगे और इसे पाँच मिनट के लिए रेस्ट देंगे। इसे रख के पाँच मिनट हो गई है तो अभी हम कुलचा बनाएँगे। बेलने के लिए एक लोई ले लेंगे। इसे सूखा मैदा में लपेटेंगे। एकदम हल्का हाथ से बेलेंगे। ओवल शेप का इसे बेलना है। कुलचा ओवल शेप का होता है। आप चाहे तो इसे राउंड शेप का भी बना सकते हैं। इस तरह से बेल लेंगे। इस तरह से दूसरा कुलचा भी बेल लेंगे। अगर डो आपको सॉफ्ट लग रहा है और आप कुलचा नहीं बेल पा रहे हैं तो सूखा मैदा डाल के डो को थोड़ा सा आप मसल लेना और फिर इस तरह से बॉल बना के थोड़ी देर रेस्ट दे के आप बेल सकते हैं। कुलचा का डो वैसे तो एकदम सॉफ्ट ही होता है। यहाँ पे मैंने सभी कुलचा बेल के रेडी कर दिया है। गरम तवी पे कुलचा डाल के सेक लेंगे। पहले इसे धीमी आंच पे कुक करना है। नीचे से लाइटली कुक हो जाए तब इसे पलट लेना है और मीडियम फ्लेम पे कुक करेंगे। नीचे से लाइटली कलर चेंज हो जाए तभी पलट लेना है इस तरह से। आप देख सकते हैं कुलचा कितने अच्छे से पफ हो रहा है। इस तरह से बनाएँगे तो एकदम फुला फुला कुलचा बन के रेडी होता है। पलट लेंगे और इसे निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा इसे उलट पलट के कुक नहीं करना है, नहीं तो ये हार्ड हो जाएगा। और इसे कपड़े में लपेट के रखना है। कुलचा को हमें कॉटन कपड़ा या नैपकिन में लपेट के रखना है। इस तरह से गरम कुलचा नैपकिन में लपेट के रखेंगे तो ये कड़क नहीं होगा, एकदम सॉफ्ट रहेगा। मटर अच्छे से कुक हो गया है, एकदम सॉफ्ट हो गया है। अभी मैं आधा मटर एक टॉप में निकाल रही हूँ। जितना हमें सर्व करना है उतने में ही हमें प्याज और टमाटर डाल के मिक्स करना है। एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक काट के डालेंगे। एक मीडियम साइज़ का टमाटर बारीक कटा हुआ। कम तीखी वाली हरी मिर्च आधी चॉप करके ली है। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। आठ से दस अदरक जुलियन डालेंगे। दो टेबलस्पून बारीक कटा हुआ हरा धनिया। आधी टीस्पून नींबू का रस डालेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें आधी टीस्पून चाट मसाला भी डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। कुलचा को रोस्ट करेंगे। तवा में एक टेबलस्पून बटर डालेंगे। थोड़ा सा हरा धनिया। बटर को थोड़ा मेल्ट कर लेंगे। दो कुलचा ऊपर इस तरह से रखेंगे। पलट लेंगे।
दोनों साइड से कुलचा को अच्छे से सेक लेंगे बटर में। ऊपर कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे। इस तरह से कुलचे को बटर में रोस्ट करके सर्व करेंगे। मटर कुलचा बनके रेडी हो गया है और कुलचा एकदम सॉफ्ट बना है। और आप देख सकते हैं अंदर जाली भी कितनी अच्छी पड़ी है। मटर बहुत ही टेस्टी लगता है, आप इसे एक बार जरूर ट्राई करें। साथ में मैंने लच्छा प्याज और फ्राई की हुई मिर्ची सर्व की है, आप इसे एक बार जरूर ट्राई करें। रेसिपी आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे जरूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो मिलते हैं ऐसी और एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.